Good afternoon दोस्तों, myself Dhaval Patel, authentic astrologer, and my mobile number is nine four two eight six eight three two nine one. Bank Nifty के बारे में हम एज पर केपी नाड़ी एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से जानने की कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीक में मार्केट क्या रहेगा और एज पर एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से कोरोना वायरस की इफेक्ट कब तक रहेगी और एट प्रेजेंट कोरोना वायरस की इफेक्ट क्यों है। ठीक है, तो मार्केट में generally downward fall at present आपको दिख रहा है करीबन लास्ट टेन डेज से। तो आप देखोगे तो आपकी स्क्रीन के सामने प्लेनेट वॉचर ओपन है। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर जो प्लेनेट्स है वो मार्स है। पहले तो आपको होरोस्कोप के बारे में आ, एक बार बता देता हूँ कि फर्स्ट हाउस हमारी केपी एस्ट्रो केपी सिस्टम है जो कैसे वर्क कर रही है। First house is a body, second is a health, sorry second house is a family and wealth house, third is a Parakram, fourth is a मकान माता मकान वाहन सुख, फिफ्थ is a संतान सुख और विद्या का स्थान कहलाता है, and six is a रोग शत्रु job, seventh is a marriage and business life, eight is a Ayushya, ninth is a destiny, tenth house is a job and father house, eleventh house eleventh house is a benefit house. Market में जनरली बड़ी मूवमेंट कब आती है तो वो इलेवेंथ हाउस की वजह से आती है। Twelfth house twelfth is a loss and hospitalisation. तो हमारी केपी सिस्टम वर्क कर रही है मून का पर्टिकुलर हम मून साइकिल को ट्रैक कर रहे हैं। मून के नीचे में नक्षत्र, सबलॉर्ड एंड नक्षत्र, जब जब भी eight house, first house and twelfth house, जब जब भी वन एट ट्वेल्व जैसे नेगेटिव हाउस में आएंगे तब तब आपको एक बड़ा फॉल दिखेगा। मून के नीचे के नक्षत्र और सबलॉर्ड, मून जैसे एट प्रेजेंट मून का जो नक्षत्र है केतु है और उसका सबलॉर्ड है मून है। ठीक है, तो जब जब भी Ketu and moon eight house या ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे तो उसमें first house, eight house and twelfth house is a negative, one eight twelve is a negative and two seven ten eleven, two seven ten eleven is a positive. Two second house is a wealth house, seventh is a business, tenth is a karma, eleventh is a benefit. जब जब भी यही प्रिंसिपल पे केपी सिस्टम चल रही है, यही सिस्टम पे हमारी ये केपी की जो ट्रैकिंग सिस्टम है, मून साइकिल है, उससे हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं। उसका एक नज़रिया आपको दिखाने जा रहा हूँ। अट्ठाईस फरवरी की बात करें तो अट्ठाईस फरवरी को आ, जैसे डेट है, ये डेट है अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को आप देखोगे तो मून का जो मून के नीचे का नक्षत्र एंड सबलॉर्ड, नक्षत्र था केतु एंड उसका सबलॉर्ड था मून, ठीक है। तो उस टाइम पे पर्टिकुलर वो टाइम पे मून कौन से हाउस में था? मून फर्स्ट हाउस में था, केतु नाइन्थ हाउस था। One eight twelve is a negative and बाकी two seven ten eleven is a positive and seven one second house का supportive house is a positive, eight house का supportive house is a negative, ninth house, ठीक है। तो उस टाइम पे moon first house is a negative, ninth house is a negative. तो उस टाइम पे पर्टिकुलर वो टाइम पे ये हमारी जो भी केपी सिस्टम की मून साइकिल की ट्रैकिंग सिस्टम है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। मून था, मून जो कॉम्बिनेशन दे रहा था वन फिफ्थ के कॉम्बिनेशन दे रहा था और फर्स्ट हाउस में पड़ा था। Ketu one eight nine ten के कॉम्बिनेशन दे रहा था और वो इटसेल्फ नाइन्थ हाउस में था, ठीक है। और उसका सबलॉर्ड मून था और वो वन फाइव के combination. Moon itself first house first house is a negative house, one eight twelve is a negative and Ketu itself ninth house में था। यहाँ से और परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो परसेंटेज बिलो फिफ्टी परसेंट हमारा थंब रूल है कि below fifty percent it's a market में एक नेगेटिविटी नेगेटिव करेक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो एज पर हमारी केपी सिस्टम के हिसाब से नाइन फिफ्टीन से लेके करीबन बारह बजे बारह बजे तक हमको टोटली नेगेटिव थे। हम क्यों नेगेटिव थे? क्योंकि आप देखोगे तो मून फर्स्ट हाउस में था, फर्स्ट हाउस से लेके बाद में आप देखोगे तो मून में five twelve five four twelve यानी मून फर्स्ट हाउस से ट्वेल्थ हाउस में एंटर हुआ था और केतु नाइन्थ हाउस से टेंथ हाउस नाइन्थ हाउस से एट हाउस में एंटर हो रहा था। करीबन आप देखोगे मैंने टेन थर्टी टाइम लगा के रखा है था और ten thirty four exact ten thirty four को आप देखोगे तो केतु यहाँ से यहाँ एंटर हुआ, ठीक है, वो आप देख सकते हो। केतु एट हाउस में था और टेन थर्टी फोर को यहाँ है, यानी नाइन्थ हाउस से eight house, ninth and eight house is a negative. तो आपको एक नेगेटिविटी बारह बजे तक एज पर चार्ट के हिसाब से देखे तो नेगेटिविटी दिखी। या दो मिनट की कैंडल लगा के देखते हैं, ठीक है। तो टोटली नेगेटिविटी आपको बारह बजे तक देखने को मिली हुई थी, ठीक है। बाद में एज पर केपी सिस्टम के हिसाब से हमें देखा जाए तो केतु की एंट्री बारह बजे के बाद एट हाउस से सेवन्थ हाउस में और seven two seven ten eleven is a positive. तो यहाँ से मून इटसेल्फ ट्वेल्थ हाउस से इलेवेंथ हाउस जा रहा था और केतु भी इटसेल्फ एट हाउस से सेवन्थ हाउस जा रहा था और राहु भी सेवन इलेवन के पॉजिटिव कॉम्बिनेशन दे रहा था। और आप देखोगे तो वन फोर्टी तक हमको एक पॉजिटिविटी करनी थी एज पर हमारे परसेंटेज के हिसाब से, केपी सिस्टम के हिसाब से two seven ten eleven is a positive, one eight twelve is a negative. उसके हिसाब से ये एक पॉजिटिविटी, पॉजिटिव जर्क आपको, पॉजिटिव करेक्शन आपको देखने को मिला था करीबन ट्वेल्व ट्वेंटी के बाद। ट्वेल्व ट्वेंटी से वन फोर्टी आपको एक पॉजिटिव करेक्शन देखने को मिल सकता था। तो वहाँ आप देखोगे तो एग्जैक्ट आप देखोगे तो ट्वेल्व ट्वेंटी के बाद एक पॉजिटिव करेक्शन आपको मिला था, ठीक है। बाद में आप देखोगे तो लास्ट सेशन में दो बजे के बाद परसेंटेज हमारे सेवन थर्टी से लेके सिक्सटी फाइव हो रहे थे और राहु भी इटसेल्फ ट्वेल्थ हाउस में जा रहा था करीबन two forty two forty five के बाद। वो हम एक बार देख लेते, तो यहाँ हम टू फोर्टी लगा लेते तो आप देख सकते हो राहु भी फर्स्ट हाउस में था। First house is a negative house, तो ढाई बजे के अराउंड भी आपको एक नेगेटिविटी दिखाई दी थी, ठीक है। और एग्जैक्ट आप देखोगे टू फोर्टी सेवन को, टू फोर्टी सेवन को भी एक आपको नेगेटिविटी देखने को मिलेगी थी। यानी लास्ट सेशन जो दो ढाई बजे के बाद का था वहाँ राहु इटसेल्फ फर्स्ट हाउस में गया था। और हमारा थंब रूल है कि sublord is greater than the nakshatra is greater than the planet, उस हिसाब से सबलॉर्ड में पावर रहता है, तो उस हिसाब से हमको नेगेटिविटी वहाँ भी देखने को मिली थी। तो दो बजे के बाद क्या हुआ वो देख लेते हैं। तो दो बजे के बाद भी एक वहाँ से एक नेगेटिविटी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करीबन थ्री फिफ्टी थ्री एट्टी के डाउनफॉल लगाया था उसने एग्जैक्ट, और करीबन लो लगाया था ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का, करीबन थ्री फिफ्टी पॉइंट की मूवमेंट आपको देखने को मिली। यानी हमारी केपी सिस्टम के हिसाब से देखा जाए तो मून नीचे के जो नक्षत्र एंड सबलॉर्ड जब जब भी वन एट ट्वेल्व जैसे नेगेटिव एस्पेक्ट, नेगेटिव हाउस में गोचर कर रहे हैं, रेट्रोग्रेड गोचर कर रहे हैं, तब तब आपको एक नेगेटिविटी दिखेगी। और two seven ten eleven is a positive house, तो वहाँ टू सेवन टेन इलेवन में जब जब भी आपको वहाँ मोशन करते हुए गोचर में दिखेंगे तब तब आपको एक पॉजिटिविटी दिखेगी। ये हमारी केपी मून की केपी सिस्टम के हिसाब से मून साइकिल को मार्केट कैसे प्रेडिक्ट करते हैं वो एक नज़रिया था। अब दो मार्च एंड थर्ड मार्च को क्या होने वाला है वो आपकी स्क्रीन के सामने। तो मो दो नौ मार्च को दो मार्च को नाइन फिफ्टीन से लेके नाइन फोर्टी के अराउंड आपको एक पॉजिटिव करेक्शन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि मून इटसेल्फ सेकंड हाउस में। बाद में आप नाइन फोर्टी के बाद या नाइन फोर्टी फाइव के बाद आपको एक डाउनवर्ड करेक्शन देखने को मिलेगा और वो करीबन बारह बजे तक रहेगा। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे moon itself first house one four is a negative और मून इटसेल्फ भी बारह हाउस में जा रहा है करीबन इलेवन फोर्टी के अराउंड, ठीक है। तो वहाँ आपको एक डाउनवर्ड करेक्शन नाइन फोर्टी से बारह बजे के बीच में दिखाई देगा। बाद में ट्वेल्व ट्वेंटी से लेके वन फोर्टी के बीच में भी एक आपको डाउनवर्ड फॉल दिख सकता है, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे moon is a twelfth house में। और बाद में आप देखोगे तो वन फोर्टी से थ्री थर्टी में आपको एक टू एट कॉम्बिनेशन दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि मून इटसेल्फ इलेवेंथ हाउस में और उसका जो सबलॉर्ड है राहु वो ट्वेल्थ हाउस में है, यानी वहाँ आपको two way combination, two way direction दिखाई देगी। थर्ड मार्च की बात करें तो थर्ड मार्च को नाइन फिफ्टीन से लेके ट्वेल्व ट्वेंटी तक एक पॉजिटिव करेक्शन, और जब जब भी मून के नीचे के नक्षत्र या सबलॉर्ड सन राहु केतु जैसे एग्रेसिव प्लेनेट होते हैं तब, और उसमें इलेवेंथ हाउस के कॉम्बिनेशन होते हैं, तब एक पॉजिटिव कॉम्बिनेशन आपको बहुत ही फास्टली दिखाई देगा। तो नाइन फिफ्टीन से टेन ट्वेंटी के बीच में आपको एक पॉजिटिव करेक्शन दिखेगा और टेन ट्वेंटी से लेके बारह बजे तक एक आपको डाउनवर्ड फॉल दिखेगा। One eight twelve is a negative. आपकी स्क्रीन के सामने मून का नक्षत्र एंड सबलॉर्ड मार्स है और वन एट के नेगेटिव कॉम्बिनेशन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। बाद में आप देखोगे तो बारह से तीन के बीच में आप सेलोन राइज करके चल सकते हो, ठीक है। ये हमारी केपी सिस्टम है। केपी सिस्टम की मून साइकिल हम कैसे मार्केट के साथ ट्रैक करते हैं वो है। अब कोरोना वायरस की बात करें तो कोरोना वायरस की इफेक्ट कब तक दिखाई देगी, तो आप देखोगे कि जनरली हम आ, मार्केट में वेटेज बैंक बैंकिंग सेक्टर का, बैंकिंग सेक्टर जनरली मर्क्यूरी से देखा जाता है और आ, Mars auto and pharma sector, ठीक है। तो मार्स को ट्रैक किए और एट प्रेजेंट सैटर्न जो ढाई साल करीबन एक हाउस में रहता है वो भी अपने सैजिटेरियन से कैप्रिकॉन में जा रहा है, वो भी एक प्लेनेट चेंज ओवर हो रहा है। तो जनरली कोई भी प्लेनेट चेंज ओवर होते हैं तब तक हाउस चेंज होता है, वो करीबन सत्ताईस डिग्री से करीबन जब तक कैप्रिकॉन में टू या थ्री डिग्री का नहीं हो जाता तब तक एक आपको वॉलेटिलिटी या पर्टिकुलर डाउनवर्ड फॉल आपको दिखाई देगा। तो मर्क्यूरी एट प्रेजेंट आप देखोगे तो इलेवेंथ यानी कुंभ राशि में है और वो रेट्रोग्रेड मोशन में है, और आप देखोगे तो करीबन वो बीस फरवरी से रेट्रोग्रेड है और करीबन वो आ, मैं डेट चेंज कर रहा हूँ तो वो रेट्रोग्रेड मर्क्यूरी का सिंबल ये वो वक्री मोशन में अभी और वाटर और सेजिटेरियन से कैप्रिकॉन में जब मार्स की एंट्री हो जाएगी तब आपको एक पॉजिटिविटी के चांसेस देख सकते हो। यानी आप देखोगे तो करीबन पच्चीस मार्च पच्चीस मार्च को आ, मार्स जो है, मार्स सेजिटेरियन से कैप्रिकॉन में जा रहा है, तब जाके पच्चीस मार्च के बाद आपको एक पॉजिटिव करेक्शन देखने को मिल सकता है। तब तक को आपको नेगेटिव करके रखना है। और मार्केट में नेगेटिविटी कहाँ तक दिखाई देगी, तो आप देखोगे तो नेगेटिविटी नीचे में एक सपोर्ट आ रहा है करीबन अक्टूबर मंथ में दस अक्टूबर के अराउंड एक उसने लो लगाया था twenty seven thousand five hundred का, वहाँ तक मार्केट जाने की संभावना है। ठीक है, अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और हमारी moon cycle as per K P system के हिसाब से हम online training, offline training provide करते हैं। जिसको भी इंटरेस्ट है वो ज्वाइन हो सकता है। सेकंड मार्च से हमारी नेक्स्ट बैच चालू हो रही है टुमारो से। एंड ऑफलाइन ट्रेनिंग हमारी फाइव फिफ्थ अप्रैल को गांधीनगर गुजरात में, वहाँ भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। ठीक है, और हमेशा याद रखिए याद रखिए कि न्यूज़ को मत ट्रैक कीजिए, ट्रेंड को ट्रैक कीजिए। और मेरा थंब रूल है, अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और वीडियो समझ ना आए तो दो बार देख के थिंक कीजिए, थिंक कीजिए एंड गेन कीजिए एंड then join कीजिए। ठीक है दोस्तों, thanks a lot.